अथ श्रीदुर्गासप्तशती पञ्चमोऽध्यायः। देवताओं द्वारा देवी की स्तुति, चण्ड-मुण्ड के मुख से अम्बिका के रूप की प्रशंसा सुनकर शुम्भ का उनके पास दूत भेजना और दूत का निराश लौटना। विनियोग। ओम अस्य श्रीउत्तरचरित्रस्य रुद्र ऋषि महासरस्वती देवता अनुष्टुप छंद भीमा शक्ति भरामरी बीजम सूर्यस्तत्वं सामवेदः स्वरूपा महासरस्वती प्रीत्यर्थे उत्तरचरित्रपाठे विनियोगः। इस उत्तर चरित्र के रुद्र ऋषि हैं, महासरस्वती देवता है, अनुष्टुप छंद है, भीमा शक्ति है, भरामरी बीज है, सूर्य तत्व है और सामवेद स्वरूप है। महासरस्वती की प्रसन्नता के लिए उत्तर चरित्र के पाठ में इसका विनियोग किया जाता है। ध्यानम ओम घंटाशुलहलानी शंखमुसले चक्रम धनुः सायिका हस्ताब्जर्दधति घनात्विल सच्चितांशुतुल्य प्रभा गौरीदेह समुद्भवा त्रिजगतामाधारभूता महापूर्वामत सरस्वतीं नुभजे शुंभादिदैत्यार्दनीम। जो अपने कर कमलों में घंटा, शूल, हल, शंख, मूसल, चक्र, धनुष और बाण धारण करती हैं, शरद ऋतु के शोभा संपन्न चंद्रमा के समान जिनकी मनोहर कांति है, जो तीनों लोकों की आधारभूता और शुंभ आदि दैत्यों का नाश करने वाली हैं तथा गौरी के शरीर से जिनका प्राकट्य हुआ है, उन महासरस्वती देवी का मैं निरंतर भजन करता हूँ। ओम क्लीं ऋषिरुवाचेक पुरा शुभ निशुंभाभयामसुराभ्या शचीपते त्रैलोक्यम यज्ञ भागाश्च हृता मदबलाश्रयात। दो ऋषि कहते हैं, एक पूर्व काल में शुंभ और निशुंभ नामक असुरों ने अपने बल के घमंड में आकर शचीपति इंद्र के हाथ से तीनों लोकों का राज्य और यज्ञ भाग छीन लिए। दो तवेव सूर्यता तद्वद अधिकारम ततेन्द्वम कौबेर्मथ यमयम च चक्राते वरुणस्य च तीन तवेव पवनधि च चक्रतुर्वनिकर्म च ततो देवा विनिर्धूता भ्रष्टराज्याः पराजिताः चार हृताधिकारास्त्रिदशास्ताभ्यां सवे निराकृताः महासुराभ्यां तान् देवी संस्मरन्त्यपराजितां पांच तयास्माक वरो दतो यथाप्सु स्मृताखिलाः भवता नाशयिष्यामि। तत्क्षणात् परमाब्दः छह वे ही दोनों सूर्य, चंद्रमा, कुबेर, यम और वरुण के अधिकार का भी उपयोग करने लगे। वायु और अग्नि का कार्य भी वे ही करने लगे। उन दोनों ने सब देवताओं को अपमानित, राज्यभ्रष्ट, पराजित तथा अधिकारहीन करके स्वर्ग से निकाल दिया। उन दोनों महान असुरों से तिरस्कृत देवताओं ने अपराजिता देवी का स्मरण किया और सोचा, जगदम्बा ने हम लोगों को वर दिया था कि आपत्तिकाल में स्मरण करने पर मैं तुम्हारी सब आपत्तियों का तत्काल नाश कर दूंगी। तीन छह इति कृत्वा मत देवा हिमवता नगेश्वरम जगमुस्तथ ततो देवी विष्णुमाया प्रतुष्ट वह साथ यह विचार कर देवता गिरिराज हिमालय पर गए और वहां भगवती विष्णुमाया की स्तुति करने लगे। सात देवा ऊंचो आठ नमो देव्यै महादेव्यै शिवायै सततम नमः नमः प्रकृत्यै भद्रायै नियताः प्रणताः स्म ताम। नौ देवता बोले आठ देवी को नमस्कार है, महादेवी शिवा को सर्वदा नमस्कार है, प्रकृति एवं भद्रा को प्रणाम है। हम लोग नियम पूर्वक जगदम्बा को नमस्कार करते हैं। नौ रौरायै नमो नित्यायै गौर्ये धात्र्यै नमो नमः ज्योत्स्नायै चेन्दुरूपिण्यै सुखायै सततम नमः। दस रौद्रा को नमस्कार है, नित्या गौरी एवं धात्री को बारंबार नमस्कार है। ज्योत्स्नामयी चंद्रोरूपिणी एवं सुखस्वरूपा देवी को सतत प्रणाम है। दस कल्याण्यै प्रणतान वृद्ध्यै सिद्ध्यै कुर्मो नमो नमः। नैऋत्यै भूभूतां लक्ष्म्यै शर्वाण्यै ते नमो नमः। ग्यारह शरणागतों का कल्याण करने वाली वृद्धि एवं सिद्धिरूपा देवी को हम बारंबार नमस्कार करते हैं। नैऋति राक्षसों की लक्ष्मी, राजाओं की लक्ष्मी तथा शर्वाणी शिवपत्नी स्वरूपा आप जगदम्बा को बार बार नमस्कार है। ग्यारह दुर्गाए दुर्गपारायै सारायै सर्वकारिण्यै ख्यात्यै तथैव कृष्णायै धूम्रायै सततम नमः। बारह दुर्गा दुर्गपारा दुर्गम संकट से पार उतारने वाली, सारा सबकी सारभूता सर्वकारिणी ख्याति कृष्णा और धूम्रा देवी को सर्वदा नमस्कार है। बारह अतिसौम्यातिरोरायै नतस्यै नमो नमः नमो जगत प्रतिष्ठायै देव्यै कृत्यै नमो नमः। तेरह अत्यंत सौम्य तथा अत्यंत रौद्रोरूपा देवी को हम नमस्कार करते हैं, उन्हें हमारा बारंबार प्रणाम है। जगत की आधारभूता कृतिका देवी को बारंबार नमस्कार है। तेरह या देवी सर्वभूतेषु विष्णुमायेति शब्दिता नमस्तस्यै। चौदह नमस्तस्यै पंद्रह नमस्तस्यै नमो नमः। सोलह जो देवी सब प्राणियों में विष्णुमाया के नाम से कही जाती हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। चौदह सोलह या देवी सर्वभूतेषु चेतन्यभिधीयते नमस्तस्यै। सत्रह नमस्तस्यै अठारह नमस्तस्यै नमो नमः। उन्नीस जो देवी सब प्राणियों में चेतना कहलाती हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। सत्रह उन्नीस या देवी सर्वभूतेषु बुद्धिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै। बीस नमस्तस्यै इक्कीस नमस्तस्यै नमो नमः। बाईस जो देवी सब प्राणियों में बुद्धि रूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। बीस बाईस या देवी सर्वभूतेषु निद्रारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै तेईस नमस्तस्यै चौबीस नमस्तस्यै नमो नमः पच्चीस जो देवी सब प्राणियों में निद्रा रूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। तेईस पच्चीस या देवी सर्वभूतेषु क्षुधारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै छब्बीस नमस्तस्यै सत्ताईस नमस्तस्यै नमो नमः अट्ठाईस जो देवी सब प्राणियों में क्षुधारूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। छब्बीस अट्ठाईस या देवी सर्वभूतेषु छायारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै उनतीस नमस्तस्यै तीस नमस्तस्यै नमो नमः इकतीस जो देवी सब प्राणियों में छाया रूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। उनतीस इकतीस या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै बत्तीस नमस्तस्यै तैंतीस नमस्तस्यै नमो नमः चौंतीस जो देवी सब प्राणियों में शक्ति रूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। बत्तीस चौंतीस या देवी सर्वभूतेषु तृष्णारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै पैंतीस नमस्तस्यै छत्तीस नमस्तस्यै नमो नमः सैंतीस जो देवी सब प्राणियों में तृष्णा रूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। पैंतीस सैंतीस या देवी सर्वभूतेषु क्षातिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै अड़तीस नमस्तस्यै उनतालीस नमस्तस्यै नमो नमः चालीस जो देवी सब प्राणियों में क्षाति क्षमा रूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। अड़तीस चालीस या देवी सर्वभूतेषु जातिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै इकतालीस नमस्तस्यै बयालीस नमस्तस्यै नमो नमः तैंतालीस जो देवी सब प्राणियों में जाति रूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। तैंतालीस या देवी सर्वभूतेषु लज्जारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै चौवालीस नमस्तस्यै पैंतालीस नमस्तस्यै नमो नमः छियालीस जो देवी सब प्राणियों में लज्जारूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। चौवालीस छियालीस या देवी सर्वभूतेषु शांतिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै सैंतालीस नमस्तस्यै अड़तालीस नमस्तस्यै नमो नमः उनचास या देवी सर्वभूतेषु श्रद्धारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै पचास नमस्तस्यै इक्यावन नमस्तस्यै नमो नमः बावन जो देवी सब प्राणियों में श्रद्धारूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। पचास बावन या देवी सर्वभूतेषु कांतिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै तिरपन नमस्तस्यै चौवन नमस्तस्यै नमो नमः। पचपन जो देवी सब प्राणियों में कांति रूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। तिरपन पचपन या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मीरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै। छप्पन नमस्तस्यै। सत्तावन नमस्तस्यै नमो नमः। अट्ठावन जो देवी सब प्राणियों में लक्ष्मी रूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। छप्पन अट्ठावन या देवी सर्वभूतेषु वृत्तिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै। उनसठ नमस्तस्यै। साठ नमस्तस्यै नमो नमः। इकसठ जो देवी सब प्राणियों में वृत्ति रूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। उनसठ इकसठ या देवी सर्वभूतेषु स्मृतिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै। बासठ नमस्तस्यै। तिरसठ नमस्तस्यै नमो नमः। चौसठ जो देवी सब प्राणियों में स्मृति रूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। बासठ चौसठ या देवी सर्वभूतेषु दयारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै। पैंसठ नमस्तस्यै। छियासठ नमस्तस्यै नमो नमः। सड़सठ जो देवी सब प्राणियों में दयारूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। पैंसठ सड़सठ या देवी सर्वभूतेषु तुष्टिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै। अड़सठ नमस्तस्यै। उनहत्तर नमस्तस्यै नमो नमः। सत्तर जो देवी सब प्राणियों में तुष्टि रूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। अड़सठ सत्तर या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै। इकहत्तर नमस्तस्यै। बहत्तर नमस्तस्यै नमो नमः। तिहत्तर जो देवी सब प्राणियों में माता रूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। इकहत्तर तिहत्तर या देवी सर्वभूतेषु भ्रांतिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै। चौहत्तर नमस्तस्यै। पचहत्तर नमस्तस्यै नमो नमः। छिहत्तर जो देवी सब प्राणियों में भ्रांति रूप से स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। चौहत्तर छिहत्तर इंद्रियाणामधिष्ठात्री भूतानां चाखिलेषु या भूतेषु सततम तस्यै व्याप्तिदेव्यै नमो नमः। सतहत्तर जो जीवों के इंद्रिय वर्ग की अधिष्ठात्री देवी एवं सब प्राणियों में व्याप्त रहने वाली हैं, उन व्याप्ति देवी को बारंबार नमस्कार है। सतहत्तर चितिरूपेण या कृतमेतद व्याप्य स्थिता जगत नमस्तस्यै। अठहत्तर नमस्तस्यै। उन्यासी नमस्तस्यै नमो नमः। अस्सी जो देवी चैतन्य रूप से इस संपूर्ण जगत को व्याप्त करके स्थित हैं, उनको नमस्कार, उनको नमस्कार, उनको बारंबार नमस्कार है। अठहत्तर अस्सी स्तुता सुरया पूर्वमभीष्ट संश्रया तथा सुरेन्द्रेण दिनेषु सेविता करोतु सा नः शुभहेतुरीश्वरी शुभानि भद्राण्यभिहन्तु। चापद इक्यासी पूर्वकाल में अपने अभीष्ट की प्राप्ति होने से देवताओं ने जिनकी स्तुति की तथा देवराज इंद्र ने बहुत दिनों तक जिनका सेवन किया, वो कल्याण की साधनभूता ईश्वरी हमारा कल्याण और मंगल करे तथा सारी आपत्तियों का नाश कर डाले करे। इक्यासी एल या सांप्रत चोद्धत दैत्यतापित रस्माभ्रीषा च सुरैर्नमस्यते या च स्मृता तत्क्षणमेव हन्ति नः सर्वाप भक्तिविनम्रमूर्तिभे बयासी उद्दंड दैत्यों से सताए हुए हम सभी देवता जिन परमेश्वरी को इस समय नमस्कार करते हैं तथा जो भक्ति से विनम्र पुरुषों द्वारा स्मरण की जाने पर तत्काल ही संपूर्ण विपत्तियों का नाश कर देती हैं, वे जगदम्बा हमारा संकट दूर करें। बयासी ऋषिरुवाच तिरासी एवं स्तवादियुक्ताना देवाना तत्र पार्वती स्नातुम ह्यायो तो ये जाह्नव्या। नृपनंदन चौरासी ऋषि कहते हैं, तिरासी राजन, इस प्रकार जब देवता स्तुति कर रहे थे, उस समय पार्वती देवी गंगा जी के जल में स्नान करने के लिए वहां आई। चौरासी साब्रवित्तान सुरा सुभ्रुर्भवद्भ्यः स्तूयतेत्र का शरीर कोशतश्चाया समुद्भूताब्रवीछिवा पिचासी उस सुंदर भौहों वाली भगवती ने देवताओं से पूछा, आप लोग यहाँ किसकी स्तुति करते हैं? तब उन्हीं के शरीर कोश से प्रकट हुई शिवदेवी बोली, पिचासी स्तोत्रम ममेतत् क्रियते शुभदैत्य निराकृतयः देवैः समेतैः समरे निशुंभे पराजितैः। छियासी शुंभ दैत्य से तिरस्कृत और युद्ध में निशुंभ से पराजित हो यहाँ एकत्रित हुए ये समस्त देवता यह मेरी ही स्तुति कर रहे हैं। छियासी शरीर कोशाद्यत्स्याः पार्वत्या निःसृताम्बिका कौशिकीति समस्तेषु ततो लोकेषु गीयते। सतासी पार्वती जी के शरीर कोश से अंबिका का प्रादुर्भाव हुआ था, इसलिए वे समस्त लोकों में कौशिकी कही जाती हैं। सतासी तस्या विनिर्गताया तु कृष्णाभूत्सापि पार्वती कालिकेति समाख्याता। हिमाचल कृताश्रया अठासी कौशिकी के प्रकट होने के बाद पार्वती देवी का शरीर काले रंग का हो गया, अतः वे हिमालय पर रहने वाली कालिका देवी के नाम से विख्यात हुई। अठासी ततोम्बिका पर रूप बिभराणा सुमनोहरम ददर्श चंडो मुंडश्च भरित्यो शुभ निशुंभयो नवासी तदनंतर शुंभ निशुंभ के भरित्य चंड मुंड वहां आए और उन्होंने परम मनोहर रूप धारण करने वाली अंबिका देवी को देखा। नवासी ताभ्या।
शुम्भाय चाख्याता अतीव सुमनोहरा काप्यास्ते स्त्री महाराज भासयन्ति हिमाचलम नब्बे अवलिप्तसि मैवं त्वं देवी ब्रूहि ममाग्रतः त्रैलोक्ये कः पुमास्तिष्ठेग्रे शुभ निशुंभयो 123 तुम घमंड में भरी हो, मेरे सामने ऐसी बातें न करो। तीनों लोकों में कौन ऐसा पुरुष है जो शुंभ निशुंभ के सामने खड़ा हो सके। 123 अन्येषामपि दैत्यानां सवे देवा न वै युधि तिष्ठन्ति सम्मुखे देवी की पुनः स्त्री त्वमेकिका। 124 दूत बोला 122 देवी देवी, अन्य दैत्यों के सामने भी सारे देवता युद्ध में नहीं ठहर सकते, फिर तुम अकेली स्त्री होकर कैसे ठहर सकती हो। 124 इंद्रायाः सकल देवास्तुर्येषा न संयुगे शुंभादीना कथ तेषा स्त्री प्रयाससी सम्मुखम। 125 जिन शुंभ आदि दैत्यों के सामने इंद्र आदि सब देवता भी युद्ध में खड़े नहीं हुए, उनके सामने तुम स्त्री होकर कैसे जाओगी। 125 सा त्वं गच्छ मयैवोक्ता पार्श्वन शुभ निशुंभयो केशाकर्षण निर्धूत गौरवा मा गमिष्यसि। 126 इसलिए तुम मेरे ही कहने से शुंभ निशुंभ के पास चली चलो, ऐसा करने से तुम्हारे गौरव की रक्षा होगी, अन्यथा जब वे केश पकड़कर घसीटेंगे तब तुम्हें अपनी प्रतिष्ठा खोकर जाना पड़ेगा। 126 देव्योवाच 127 एवमेतद् बलि शुभो निशुंभश्चायति वीर्यवान की करोमि प्रतिज्ञा में यदनालोचिता पुरा। 128 देवी ने कहा 127 तुम्हारा कहना ठीक है, शुंभ बलवान है और निशुंभ भी बड़ा पराक्रमी है, किंतु क्या करूं, मैंने पहले बिना सोचे समझे प्रतिज्ञा कर ली है। 128 सत्वम गच्छ मयोक्त ते यद्दसवमादृतः तदाचक्ष्वासुरेन्द्राय सच युक्तम करोतु तत् ओम। 129 अतः अब तुम जाओ, मैंने तुमसे जो कहा है वो सब दैत्यराज से आदरपूर्वक कहना, फिर वे जो उचित जान पड़े करे। 129 इति श्रीमार्कण्डेय पुराणे सावर्णिके मन्वन्तरे देवी माहात्म्ये देव्या दूत संवादो नाम पञ्चमोऽध्यायः पाँच उवाच नौ त्रिपान्मन्त्राः छियासठ श्लोकाः चौवन एवं एक सौ उनतीस एवमादितः तीन सौ अठासी। इस प्रकार श्रीमार्कंडेय पुराण में सावर्णिक मन्वंतर की कथा के अंतर्गत देवी महात्म्य में देवी दूत संवाद नामक पांचवा अध्याय पूरा हुआ। पाँच।